Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपका कुछ वैकेंसीज़ के बारे में, और ये वैकेंसीज़ आपकी जो International Forensic Science है उसकी तरफ से निकाली गई हैं। अब क्या वैकेंसीज़ हैं, कौन सी पोस्ट है, वो सारी चीज़ों के बारे में जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट कि इस वीडियो को सभी के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी तक ये वीडियो पहुँच जाए और जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो सभी लोग अप्लाई कर सकें। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि ये जितनी भी वैकेंसीज हैं जो भी फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी होने वाली हैं। तो वीडियो के अंत तक रहिएगा और पूरी इन्फॉर्मेशन को जानने के बाद ही यहाँ से जाइएगा, ठीक है। अभी स्टार्ट कर लेते हैं और यहाँ पर सबसे पहले तो आप यही देख लीजिए कि ये वैकेंसीज आपकी आईएफएस के थ्रू आई हुई हैं और इसमें आपका बेसिकली जो आपकी पोस्ट है वो जूनियर फोरेंसिक एक्सपर्ट की वैकेंसी है, scientific officer, junior forensic expert या फिर जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर, ये दो वैकेंसीज हैं। मतलब बेसिकली दो पोस्ट हैं यहाँ पर, फुल टाइम यानी कि ये परमानेंट वैकेंसीज है। बाकी यहाँ पर जॉब के फीचर्स क्या है, काम क्या क्या है, वो सारा कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है, आप इसको देख लीजिए। बेसिकली जो फोरेंसिक डॉक्यूमेंट्स होते हैं, हैंड राइटिंग, सिग्नेचर, ये सारा जो कुछ रहता है उसका इन्वेस्टिगेशन करना, केस को सॉल्व करना, केस की विजिट करना, कोर्ट की विजिट करना बेसिकली। उसके अलावा फोरेंसिक एजुकेशनल कंसल्टेंसी देना, मैनेजमेंट करना, office work, lab work, training जो कुछ भी है वो सारा काम देखना। बाकी यहाँ पर जो जॉब की प्लेस है वो पुणे महाराष्ट्र ही रहने वाली है और अगर आपकी आपकी जॉब लग जाती है इसमें तो आपको वहीं जाकर रहना भी पड़ेगा, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो सिर्फ अगर आपके पास बैचलर्स forensic science है या फिर मास्टर्स forensic science है तो दोनों ही कंडीशन में आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं। तो जितने बीएससी के forensic science के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि जनरली बीएससी फोरेंसिक कहीं पर डिमांड नहीं करी जाती है, बट यहाँ पर इन्होंने डायरेक्टली बोला हुआ है कि बीएससी फोरेंसिक या फिर एमएससी फोरेंसिक दोनों ही लोग इसमें एलिजिबल हैं। एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ पर क्लियरली लिखा है कि एक्सपीरियंस की वन ईयर का अगर आपके पास है तो बेस्ट है, लेकिन जो फ्रेशर्स हैं वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो जो फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं वो लोग भी इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर सैलरी की बात करें तो जो सैलरी रहेगी यहाँ पर वो डिसाइड करी जाएगी after the performance in interview and brief, जो आपकी डिटेल्स आप एप्लीकेशन फॉर्म में भरेंगे उसके अकॉर्डिंग आपकी जो भी सैलरी रहेगी उसको यहाँ पर डिसाइड करा जाएगा। और इन वैकेंसीज़ में अप्लाई करने के लिए आपको इंग्लिश और हिंदी आना तो मस्ट है, और मराठी आती है तो तो और अच्छी बात है। बाकी यहाँ पर मराठी का ऐसा कुछ कंपल्शन नहीं है, बट इंग्लिश और हिंदी है तो कोई दिक्कत इसमें नहीं आने वाली है। ये एप्लीकेशन आपके ट्वेंटी ऑफ मार्च से स्टार्ट हुए हैं और लास्ट डेट यहाँ पर है ट्वेंटी फिफ्थ मार्च। तो ट्वेंटी मार्च से एप्लीकेशन स्टार्ट हुए हैं, लास्ट डेट ट्वेंटी फिफ्थ मार्च है, तो आपको ट्वेंटी फिफ्थ मार्च से पहले पहले इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना है।
अब यहाँ पर जब आप फॉर्म फिल कर देंगे उसके बाद में 15 से 25 अप्रैल के बीच में यहाँ पर ये लोग शॉर्टलिस्ट करेंगे कैंडिडेट्स को और जितने भी शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। फर्स्ट राउंड यहाँ पर जो होगा वो आपका 20 से लेकर के थर्टीथ ऑफ अप्रैल तक होगा और ये आपका कम्प्लीटली ऑनलाइन रहने वाला है। इसके बाद में जो फर्स्ट राउंड में आपके सेलेक्ट होंगे उनका सेकेंड राउंड होगा और सेकेंड राउंड में जो इंटरव्यू होगा वो आपका थर्टीथ ऑफ अप्रैल को होगा और ये ऑफलाइन यानी कि फेस टू फेस इंटरव्यू होगा और जो फाइनल रिजल्ट है वो भी थर्टीथ ऑफ अप्रैल को ही आ जाएगा। तो आपका थर्टीथ ऑफ अप्रैल तक ज्वाइनिंग भी आपको कर लेनी होगी। बेसिकली थर्टीथ ऑफ अप्रैल को आपका फाइनल रिजल्ट आएगा और ज्वाइनिंग आपकी फर्स्ट ऑफ मे तक हो जाएगी। इसके बाद में ये तो बेसिकली जो इसकी डिटेल्स थी वो हमने देख ली। अब यहाँ पर चलते हैं इनके प्रॉपर जो आपका फॉर्म है वो किस तरह से भरना है, उसमें क्या क्या डिटेलिंग आपको चाहिए उसको देख लेते हैं। तो ये पूरा आपका सामने फॉर्म है जहाँ पर आपको आपका नाम लिखना है, एड्रेस डालना है। तो ये तो बेसिक चीज़ें हो गई। आगे चलते हैं और यहाँ पर बेसिकली आपको आपका जो सीवी है वो अटैच करना है, आपकी फ़ोटो अटैच करनी है और यहाँ पर आपको डिस्क्राइब करना है कि आप अगर आपकी जॉब ये आपको सिलेक्ट कर लेते हैं तो आप उनको किस तरह से हेल्प कर सकते हैं। आपको अपने बारे में यहाँ पर डिस्क्राइब करना है और ये जॉब आपको क्यों चाहिए है, आपकी क्या नीड है वो आपको यहाँ पर लिखना होगा। और इससे पहले आप कोई जॉब करते थे या नहीं, अगर करते थे तो आपने वो जॉब को यहाँ पर क्यों क्विट किया वो आपको बताना है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर आपको बताना है कि ये लोग जो हैं आपको बेसिकली क्यों सिलेक्ट करें, इसका मतलब कि आप जो हैं इनके लिए क्या कर सकते हैं, क्या बेस्ट कर सकते हैं जो कि बाकी के स्टूडेंट्स जो हैं वो नहीं कर सकते हैं। तो ये वाला कॉलम आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते हुए लिखना है, अपनी जितनी भी स्ट्रेंथ और वीकनेस है वो वाला आपको यहाँ पर लिख देना होगा। उसके अलावा अभी अगर आप कुछ अर्निंग कर रहे हैं तो कितनी अर्निंग है वो आपको यहाँ पर डालनी है। उसके अलावा यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि आपको जॉब लगने के बाद में पुणे में शिफ्ट होना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन हैं, एक तो है yes required positive response only, और अगर आप नो लगाते हैं तो आपको ये फॉर्म अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको जॉब लगने के बाद वहाँ पर शिफ्ट करना ही करना पड़ेगा। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पर पूछा गया है कि आपको ज्वाइनिंग इमीडिएटली करनी है, तो इसमें बोला गया है येस, आपको इमीडिएटली करना पड़ेगा। बाकी दो और ऑप्शंस हैं, नो तो आप नो भी लगा सकते हैं, तो उनका जो प्रेफरेंस रहेगा सिलेक्शन का वो कम हो जाता है। उसके बाद में यहाँ पर पूछा गया है आपकी बेसिक क्वालिफिकेशन क्या है, तो यहाँ पर आपको पूरा डिटेल में लिखना है इस वाले सेक्शन में कि आपकी क्वालिफिकेशंस क्या है, क्या आपने कोर्सेज कर रखे हैं, आपको कुछ एडिशनल अवार्ड्स मिले हैं, या जितने भी डिटेलिंग है आपके बारे में वो सब कुछ आपको यहाँ पर अच्छे से लिखना होगा। और क्लियरली यहाँ पर लिखा है कि आपको कॉपी पेस्ट नहीं करना है ये सारी चीज़ें आपके सीवी से। तो सीवी से आपको सब कुछ ये कॉपी पेस्ट नहीं करना है, आपको नॉर्मल लैंग्वेज में डिटेलिंग आपको यहाँ पर लिखनी है। उसके अलावा इस वाले सेक्शन में आपका जो डिजर्टेशन वाला टॉपिक था, जो भी आपने प्रोजेक्ट किया है आपके मास्टर्स या बैचलर्स में, तो उसके बारे में यहाँ पर आपको डिटेल में अच्छे से बताना है कि ये ये आपका टॉपिक था और इसमें मैंने इस तरह से काम किया है। अगर आप सिर्फ टॉपिक भी बता देंगे तो भी उतना चलेगा। अब आगे चलते हैं और यहाँ पर आपका नेक्स्ट है, बेसिकली यहाँ पर आपको बताना है कि आपके पास टोटल कितना एक्सपीरियंस है, जहाँ पर आपने जो भी इंटर्नशिप और ट्रेनिंग करी है वो एक्सक्लूड करके बताना है, यानी कि जो आपका इंटर्नशिप और ट्रेनिंग है उसको आपको हटा देना है। उसके अलावा अगर आपके पास कुछ एक्सपीरियंस है तो वो यहाँ पर आप इंडिकेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये तो सब कुछ आपको बता देना है कि एक्सपीरियंस है या नहीं है। उसके अलावा यहाँ पर आपको लैंग्वेजेस बतानी है, किस फील्ड में आपका स्पेशलाइजेशन है ये आपको बता देना है। एडवर्टीजमेंट आपको कहाँ से पता चला इसके बारे में वो चीज़ आप यहाँ पर इंडिकेट कर देंगे कि इन वैकेंसीज़ के बारे में आपको कहाँ से पता चला है, तो वो आपको यहाँ पर बताना है एडवर्टीजमेंट रेफरेंस में। उसके अलावा आपने कोई आईएफएस से कोई कोर्स किया है, बेसिकली ये लोग कुछ हैं ऑनलाइन कोर्सेज भी करवाते हैं, ऑफलाइन भी करवाते हैं, तो वो आपने यहाँ पर करे हैं या नहीं करे हैं उसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। और अगर नहीं करे हैं तो आप इसमें नन लिख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। देन आपको बताना है कि आपके पास कंप्यूटर की स्किल्स हैं या नहीं है, तो ये आपके सामने कुछ ऑप्शंस हैं, तो इसमें से आपको कुछ एक चूज़ कर लेना है। फिर यहाँ पर पूछा गया है कि आपने कोई भी प्राइवेट या गवर्नमेंट एक्सपर्ट के अंदर कुछ भी काम किया है या नहीं किया है, तो वो आपको येस या नो में आप, आपका आंसर देना है। फिर आपको बताना है कि आप कोर्ट या पुलिस डिपार्टमेंट में जो भी केसेस वगैरह रहेंगे तो वहाँ पर उनको अटेंड करने के लिए आप एबल हैं या नहीं हैं, तो वो चीज़ आपको बता देनी है। यहाँ पर भी आपके सामने तीन ऑप्शंस हैं, तो उसमें से जो भी आपको सही लगे आप चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद में इन्होंने बेसिकली पूछा है forensic science में नॉलेज और स्किल्स के बारे में कितनी आपका है, तो ये आपका बता देना है कि आप फ्रेशर हैं या फिर आपके पास एक्सपर्ट है या आपके पास मीडियम क्वालिटी का एक्सपर्टीज़ है, तो ये चीज़ आपको बतानी है। अगर आप फ्रेशर हैं तो यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन चूज़ कर लेना होगा कि आप लो लेवल या फिर फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं। नेक्स्ट अप्लाइंग पोस्ट आपसे पूछी गई है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पर ये आपके सामने कुछ वैकेंसीज हैं। यहाँ पर आपका पहला तो है junior forensic assistant freshers, then forensic expert experience जो भी है, और यहाँ पर आपका junior forensic expert freshers, office assistant personnel और assistant, then supervisor highly experience चाहिए हैं, एकेडमिक स्टाफ और कोर्स कोऑर्डिनेटर के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर पोस्ट वो आपका हाईली एक्सपीरियंस लोगों के लिए यहाँ पर ही रहने वाला है। अब यहाँ पर जो आपकी पेमेंट रहेगी तो वो किस अकॉर्डिंग रहेगी वो चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है। पहले तो आप इसको देखिए कि आपका जो फर्स्ट आपका three three to six months रहेंगे, यहाँ पर आपका प्रोबेशन पीरियड रहेगा। प्रोबेशन पीरियड का मतलब होता है ट्रेनिंग पीरियड। इसके बाद में आपका जो आपकी सैलरी रहेगी वो twenty to thirty five percent के बीच का आपका कुछ इंक्रीमेंट होगा। फिर आपका फिफ्टीन टू थर्टी ईयर के थर्टी परसेंट के आसपास आपका इंक्रीमेंट होगा एवरी ईयर, और फिर आपका इसके साथ साथ आपको एट परसेंट का दिवाली बोनस भी मिलेगा। तो ये सारे आपके कुछ एडिशनल पेमेंट्स आपको मिलेंगे। अब यहाँ पर ये आपकी एक्सपीरियंस जितनी है उसके अकॉर्डिंग आपकी सैलरी लिखी हुई है कि अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं तो उस कंडीशन में यहाँ पर फ्रेशर्स के लिए जो आपकी वैकेंसी है वो टेन थाउजेंड से थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के बीच में है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस वन से लेकर के थ्री इयर्स तक का है तो आपकी सैलरी इतनी रहेगी थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेकर के एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के बीच में। और अगर आपका एक्सपीरियंस थ्री से लेकर के फाइव ईयर्स के बीच में है तो आपकी जो सैलरी रहेगी वो ट्वेंटी थाउजेंड या इससे भी कुछ ऊपर रहने वाली है। और उसके अलावा जो चीज़ आपकी ट्वेंटी से थर्टी फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट बताया गया है सिक्स मंथ्स के बाद में, तो वो चीज़ भी यहाँ पर होने वाली है। तो ये सारी कुछ चीज़ें हो गई और यहाँ पर फिर आपको कुछ रिस्पॉन्सेज देने हैं जो कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे गए हैं, एंड देन आपको आपका फॉर्म सबमिट कर देना है। तो इस तरह से आप अपने फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और ये बेसिकली कह सकते हैं बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत कम सैलरी नहीं कहेंगे, नॉमिनल है। आराम से इतने में आपका जो पुणे में रहने का खर्चा है तो बहुत ज़्यादा तो आपका नहीं निकल पाएगा, लेकिन हाँ इससे आपको थोड़ा बहुत एक्सपर्टीज़ आ जाएगी, आपका एक्सपीरियंस यहाँ से काउंट हो जाएगा। तो ये सारी कुछ चीज़ें हैं और बेसिकली परमानेंट जॉब है और बाद में धीरे धीरे करके आपका इंक्रीमेंट भी होना है हर साल आपका, तो ये चीज़ आपकी धीरे धीरे करके जो आपकी सैलरी रहेगी वो भी इंक्रीज़ हो जाएगी। तो ये कुछ आपका है और ये सब कुछ जानने के बाद अगर आपको लगता है कि आप इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ये सब कुछ सही है, तो ज़रूर से अप्लाई करिएगा, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। एंड बेसिकली सभी फ्रेशर कैंडिडेट्स भी एलिजिबल हैं, तो ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बैचलर्स जो फोरेंसिक में कर रखे हैं वो भी इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो ज़रूर से आप सभी लोग अप्लाई करिएगा। और यहाँ पर लास्ट डेट का खास ख्याल रखिएगा कि लास्ट डेट यहाँ पर आपकी ट्वेंटी फिफ्थ मार्च है। तो ये सारी कुछ चीज़ें थी जो कि मुझे बतानी थी, उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा एंड यहाँ से बहुत कुछ जानने को मिला होगा कि इन वैकेंसीज़ के बारे में। और ये वीडियो बेसिकली सभी के साथ में शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा ताकि सभी तक ये वीडियो पहुँच सके। एंड वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.